देश्वर कोकिला लतामंगेशकर के निधन के दुख से बाहर भी नहीं आया था कि अब मनोरंजन जगत से एक और बुरी खबर सामने आई है बियार चोप्रा की महा भारत में भीम का किरदार निभाने वाले अभिनेता प्रवीन कुमार सोबती का निधन हो गया है उन्होंने 74 साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया उनका निधन दिल का दौरा पढ़ने से हुआ है बीती रात साली 9 बजे उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली है बताया जा रहा है कि प्रवीन कुमार सोबती लंबे समय से बिमारी और आर्थिक तंगी से जूज रहे थे उन्होंने अपने मजबूच शरीर के दम पर एक खिलाडी के तौर पर अपने करियर की शुरुवात की थी हैमर और डिस्क थ्रो में उन्होंने कई पड़क जीते हैं एक खिलाडी के रूप में अपने करियर की शुरुआत करने के बाद प्रवीन कुमार सोबदी ने बॉलवुट का रुख किया था। कई फिल्मों में विलन का रोल किया लेकिन उन्हें सबसे ज्यादा पहचान दिलाई ब्यार चोपडा की महभारत ने। जिसमें उन्हें भीम का रोल निभाया था। इस किरदार ने उन्हें घर घर में फेमस कर दिया। अपने दमदार शरीर के चलते भीम के किरदार में प्रवीन कुमार सोबदी खूब पसंद किये गए। प्रवीन कुमार सोबती अपने अक्टिंग करियर के दौरा अनमिताब बच्चन जितेंद्र जैसे सूपर स्टार्स के साथ भी काम कर चुके हैं उन्होंने साल 1981 में आई रक्षा से अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की थी इसी साल आई मेरी अवास सुनों में भी प्रवीन कुमार सोबती एहमरोल में नजर आये थे इन फिल्मों में उन्होंने जितेंद्र के साथ काम किया फिर अमिताब बच्चन की सूपर हिट फिल्म शेहनशा में भी वो नजर आये थे इसके अलावा चाचा चौधरी सीरियल में साबू के किरदार में भी वो दिखाई दिये थे ब्यूरो रपोर्ट आज की खबर